नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Double vacuum के बारे में। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से Double vacuum को कैसे किया जाता है और इसके करने से क्या-क्या प्रभाव हमारे उपकरण पर पड़ते हैं, वो सभी बातें आज हम इस वीडियो से जानने की कोशिश करेंगे। क्योंकि दोस्तों एक बात आप जान लीजिए, आपका वर्किंग चाहे कितना भी अच्छा हो, आपके उपकरणों पर ब्रेजिंग से लेकर हर उस प्रक्रिया को आपने सही तरीके से निभाया हो, लेकिन अगर आपका vacuum अच्छी तरह से नहीं हुआ होगा तो आपके वो सारे कार्य बेकार चले जाते हैं, यानी कि उपकरण उस एफिशिएंसी से काम नहीं कर पाता। इसलिए Double vacuum कैसे किया जाता है आज हम जानेंगे इस डबल डोर के refrigerator पर यह प्रक्रिया करके। इससे पहले हम ब्रेजिंग की प्रक्रिया पूरी करेंगे। हमने प्रोसेस पाइप में एक पिन वाल्व को लगा दिया है। अब हम इसके डिस्चार्ज को और सेक्शन को भी compressor से जोड़ देंगे, क्योंकि दोस्तों इसको हमने पहले अच्छी तरह से फ्लैश करवाया हुआ है नाइट्रोजन से। अब हम इसका जो फिल्टर है, जो मैं आपको आगे बताऊंगा, साइड से vacuum करने के लिए हमें हमारे ड्रायर या फिल्टर पर एक पिन वाल्व और लगाना होता है। इसी प्रक्रिया से हम Double vacuum को करते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे refrigeration उपकरणों में हम उस उपकरण को दो भागों में डिवाइड करते हैं, यानी कि दो पार्ट्स हम इसके मानते हैं। एक पार्ट्स को हम लो साइड कहते हैं और एक पार्ट्स को हाई साइड कहते हैं। देखिए हमने फिल्टर पर एक पिन वाल्व को लगा दिया है। आप अगर पिन वाल्व नहीं लगाना चाहते तो सीधी पाइप भी लगा सकते हैं, जिसे बाद में पंच किया जा सकता है उसके ऊपर कपलर को इस्तेमाल करते हुए। तो दोस्तों जैसा मैं आपको बता रहा था कि हमारा डिस्चार्ज लाइन से लेकर हमारा फिल्टर तक हाई साइड का एरिया होता है और हमारा कैपिलरी से लेकर हमारा सेक्शन लाइन तक लो साइड का एरिया होता है। इसलिए इन दोनों एरिया से इसमें अवांछित जो हमारा मॉइस्चर हवा घुसी हुई है, हम उसको दोनों तरफ से तेज़ी से निकाल पाते हैं एक vacuum pump की सहायता से, और इसका प्रभाव काफ़ी अच्छा होता है जो आप वीडियो में आगे जान जाएंगे। इससे उपकरण की एफिशिएंसी और compressor की लाइफ दोनों बढ़ जाती हैं, इसलिए यह प्रक्रिया काफ़ी अच्छी है। हम हमारे उपकरण में नाइट्रोजन के प्रेशर के द्वारा हम लीक टेस्टिंग करेंगे, क्या हमारा कोई ब्रेजिंग लीक तो नहीं रह गया हो। यह प्रक्रिया भी आप नाइट्रोजन के द्वारा ही करें तो अच्छा है। हमारे उपकरण को लीक टेस्ट करेंगे, जो एक काफ़ी ज़रूरी प्रक्रिया है। आपको सदा अपने उपकरण को ब्रेजिंग करने के बाद लीक टेस्ट अवश्य करना चाहिए, इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। इसके लिए हम नाइट्रोजन का इस्तेमाल करेंगे डबल स्टेज रेगुलेटर के साथ, लेकिन हमारे पास आज डबल स्टेज रेगुलेटर उपलब्ध नहीं है। तो दोस्तों हम मैनिफोल्ड गेज के हाई प्रेशर साइड वाले गेज को उसकी जगह इस्तेमाल कर रहे हैं। दोस्तों यह खतरनाक हो सकता है, कृपया आप ऐसा ना करें। आप हमेशा नाइट्रोजन का इस्तेमाल डबल स्टेज रेगुलेटर के साथ ही करें, जो कि पूरी तरह सुरक्षित एक तरीका होता है नाइट्रोजन को इस्तेमाल करने का। इसमें हम शुरू में 40 के लगभग 40 पीएसआई के लगभग प्रेशर को भरें, क्योंकि दोस्तों अगर बड़ी लीकेज होगी तो वो इस प्रेशर पर भी हमें आसानी से मिल जाएगी। इससे आपकी नाइट्रोजन ख़राब होने से बच जाती है। हाँ, अगर माइनर लीकेज थोड़ा देखना है आपको तो थोड़ा प्रेशर ज़्यादा भरना होगा हमें। लगभग हम 90 पीएसआई के आसपास या 80 पीएसआई के आसपास प्रेशर भर सकते हैं एक refrigerator के अंदर, क्योंकि दोस्तों नाइट्रोजन का प्रेशर काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए इस प्रेशर को आप इस्तेमाल करते हुए काफ़ी सोच विचार कर उचित प्रेशर के साथ ही इस्तेमाल करना चाहिए। नहीं तो कई बार हमारा छोटे फ्रिजों में हमारा जो फ्रीजर है वो बैंड हो जाते हैं, बड़े फ्रीजरों में भी हमारा जो एल्युमिनियम कोयल है वो फट सकता है, इसलिए प्रेशर को उचित मात्रा में इस्तेमाल करें। और दोस्तों आप लीक टेस्ट के लिए हमेशा नाइट्रोजन प्रेशर का ही इस्तेमाल करें, compressor के द्वारा प्रेशर ना भरें, इससे आपके उपकरण की एफिशिएंसी कम हो जाती है और आपका उपकरण बार बार चोक होने लग जाएगा। टेस्टिंग के बाद हम vacuum की प्रक्रिया को अपनाएंगे, लेकिन यहीं पर हमारा मेन मुद्दा शुरू हो जाता है। इसके लिए आपको यानी Double vacuum के लिए आपको मैनिफोल्ड गेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिसका एक पॉइंट हमें हाई प्रेशर साइड वाले गेज की charging line high pressure side पर लगानी पड़ेगी, यानी कि फिल्टर ड्रायर पर, और low pressur साइड वाली चार्जिंग लाइन हमें हमारी प्रोसेस पाइप पर लगानी होगी, और जो हमारा बीच का पाइप है वो हमें vacuum pump पर लगाना होगा, जैसा कि आप कनेक्शनों में देख सकते हैं। यही Double vacuum की प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा हम उपकरण को दोनों साइड से vacuum कर सकते हैं और इससे हमारे उपकरण की एफिशिएंसी और compressor की लाइफ बढ़ जाते हैं और चोकिंग की समस्या भी बार-बार आपको नहीं आएगी, ये मेरा वादा है। Vacuum को स्टार्ट करें तो आपको दोनों वाल्व खोलने हैं, यानी कि लो साइड वाला वाल्व का स्पेंडल भी खोलना है और हाई साइड वाले वाल्व का स्पेंडल भी खोलना है। आपको दोनों वाल्व खोलकर ही vacuum को करना है, तभी आपका vacuum हो पाएगा। इसके लिए आप 20 मिनट के लिए vacuum करें, उसके बाद उसको बंद करके थोड़ी देर के लिए स्टैंड बाय पर छोड़ दें। अगर vacuum टूटता है तो दोबारा से vacuum करें या अपने सभी पॉइंटों को चेक करें, क्या कोई पॉइंट लीक तो नहीं रह गया या फिर सिस्टम में मॉइस्चर तो नहीं रह गया। हमारा vacuum कंप्लीट हो चुका है। अब हम गैस सिलेंडर को जोड़ देंगे बीच वाली चार्जिंग लाइन के साथ, जो हमने vacuum pump के ऊपर लगाई हुई थी उसे वहां से खोलकर हमने सिलेंडर को कनेक्ट कर दिया है। अब हम उसे थोड़ा पर्ज करेंगे ताकि जो चार्जिंग लाइन में एयर घुस गई थी वो बाहर निकल सके, क्योंकि हमें हर छोटी-छोटी बात का ख्याल रखना है। आपको चार्जिंग लाइन को लगाते समय उसकी रबड़ को भी अच्छी तरह से चेक करना होता है कि या कोई रबड़ निकल तो नहीं गई है या हमारे जो पिन वाल्व हैं क्या वो सही से दब पाए हैं। ये सभी चीज़ें आपको करनी चाहिए ताकि आपका vacuum और गैस वाली प्रक्रिया पूरी तरह से कंप्लीट हो। दोस्तों अब हम रेफ्रिजरेंट को छोड़ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता करके। हम सिलेंडर को सीधा करके ही रेफ्रिजरेंट को भरेंगे, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि दोस्तों आर एक सौ चौंतीस ए को सीधा करके ही भरा जाता है। अगर आपको लिक्विड को छोड़ना है तो फ्रिज को बंद किए हुए ही लिक्विड आप उसमें छोड़ सकते हैं कुछ मात्रा में, और उसके बाद आपको तीन या चार मिनट का वेट करना होगा, उसके बाद ही आपको compressor ऑन करना है, ये ध्यान रख लीजिए अगर आप लिक्विड में रेफ्रिजरेंट को छोड़ रहे हैं। अदरवाइज आप वेपर में ही रेफ्रिजरेंट को छोड़ें तो अच्छा रहेगा सिस्टम के लिए भी और उपकरण की एफिशिएंसी के लिए भी। तो दोस्तों हमने धीरे धीरे से रेफ्रिजरेंट को सिस्टम में जाना शुरू कर दिया है। आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपको अब हाई प्रेशर वाले साइड का जो स्पेंडल है उसे बंद कर देना है रेफ्रिजरेंट को छोड़ने से पहले। यह आपको मैं फिर बता रहा हूँ कि आपको vacuum करने के बाद जब आप दोनों स्पेंडलों को बंद करेंगे तो लाल वाला स्पेंडल है जो हमारा हाई प्रेशर साइड, वो स्पेंडल को बंद रखना है, आपको उसे नहीं खोलना है। आपको सिर्फ लो साइड वाला यानी कि नीले कलर वाला जो स्पेंडल है बाईं साइड, उसे ही खोलकर रेफ्रिजरेंट को चार्ज करना है। हाँ, आपका जो हाई प्रेशर साइड का जो गेज है वो हमारा डिस्चार्ज प्रेशर को दिखाएगा उपकरण के, और जो नीले वाला बाएं साइड पे जो गेज है वो हमारे लो साइड के प्रेशर को इंगित करेगा, यानी कि जिसे हम बैक प्रेशर भी बोलते हैं। अब मैं आपको आगे बताऊंगा कि हम अब इसका कितना बैक प्रेशर रखेंगे और डिस्चार्ज प्रेशर कितना होगा आर एक सौ चौंतीस ए का। हो चुकी है। इसके लिए मैंने कूलिंग कोयल को थोड़ा ओपन कर दिया है ताकि आप इसकी कूलिंग को भी देख पाएँ, क्या कितने टाइम में ये कितनी कितनी पाइपों पर कूलिंग आ रही है। देखते हैं कूलिंग तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ रही है, आहिस्ता आहिस्ता ये सभी पाइपों को कवर करते जा रही है और फ्रोस्टिंग भी आप इस पर देख सकते हैं। दोस्तों Double vacuum का यही एक फ़ायदा होता है कि इसमें सभी चीज़ें तेज़ी से होती हैं, कूलिंग काफ़ी फास्ट हो जाती है और एम्पियर भी इतनी नहीं लेता compressor. करते हैं बैक प्रेशर के बारे में। दोस्तों नॉर्मली आप आर एक सौ चौंतीस ए के बैक प्रेशर को कितना रखेंगे एक refrigerator में, तो आप refrigerator में 12 से 15 के बीच में बैक प्रेशर को रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि बैक प्रेशर हमेशा बाहरी तापमान और उपकरण में रखे हुए लोड पर डिपेंड करता है, यानी कि अगर बाहर का तापमान ज़्यादा है तो बैक प्रेशर भी बढ़ जाएगा, अगर उपकरण पर अंदर ज़्यादा लोड है तो भी बैक प्रेशर बढ़ जाएगा। इसलिए इस कन्फ्यूजन से निकलने के लिए एक सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप उस उपकरण पर जितना वेट लिखा हुआ है गैस का, रेफ्रिजरेंट का, आप उतने वेट या उतना वजन गैस उस उपकरण में डाल दीजिए और बैक प्रेशर की तरफ आपको देखना ही नहीं है। अगर आपका vacuum अच्छी तरह से हुआ है और आपने दोनों तरफ से vacuum किया है जैसा आप देख रहे हैं। दोस्तों ये सबसे अच्छा तरीका होता है किसी भी उपकरण की 100% एफिशिएंसी को पाने के लिए, क्योंकि बैक प्रेशर के लिए हमें बाहर के तापमान को भी देखना होता है। जैसे कि अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि अभी इस रूम का टेम्परेचर लगभग सत्ताईस या अट्ठाईस है। अगर मैं अब इसमें 10 बैक या 12 बैक कर दूंगा तो ये जैसे तापमान बढ़ेगा तो वो बैक भी बढ़ेगा और जिससे हमारे compressor पर ओवरलोड पड़ेगा। दोस्तों, इसलिए आप हमेशा वजन, गैस के वजन को तोलकर ही गैस भरें जो उपकरण पर लिखी हुई है। यही एक अच्छा तरीका होता है। देख सकते हैं फ्रॉस्टिंग काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। दोस्तों, जैसा मैं आपको बता रहा था कि बैक प्रेशर पर बाहर के तापमान का और अंदर लोड का काफ़ी प्रभाव पड़ता है, इसलिए आप रेफ्रिजरेंट को तोलकर डालेंगे तो अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आप उपकरण को दोनों साइड से वैक्यूम करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा रहता है एक उपकरण की 100% एफिशिएंसी पाने के लिए। इसलिए मैं आपको बार-बार यही कहता हूँ कि उपकरण को दोनों तरफ से वैक्यूम करें और अच्छे प्रोफेशनल पंप से ही वैक्यूम करें। आप compressor को vacuum pump में ना कन्वर्ट करें। हैं एक परफेक्ट सेक्शन आपको नज़र आ रही है। पानी की हल्की हल्की बूंदें हैं, बर्फ़ बिल्कुल भी नहीं है, जो कि अच्छा साइन है, क्योंकि बर्फ़ आने से compressor को नुकसान होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। और एम्पेयर भी आप देख सकते हैं काफ़ी ठीक एम्पेयर है 0.9, जो कि ज़्यादा नहीं है। यानी कि Double vacuum करने से हमारा करंट भी compressor कम ले रहा है और हमारा बैक प्रेशर भी आप देख सकते हैं 8 के आसपास है। यानी कि इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी गैस कम है, इसका मतलब ये है कि हमारा जो सिस्टम है, उपकरण है, वो स्मूथली कार्य कर रहा है, यानी कि उस पर कुछ भी ओवरलोड नहीं है। जब हम इसके अंदर सामान डालेंगे तो ये बैक प्रेशर 10 के आसपास आ जाएगा या तापमान बढ़ने से ये बढ़ जाएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक और Share कीजिएगा, चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। मैं आपको आगे भी ऐसे ज्ञान वीडियो लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।